हेलो दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे divergent thinking के बारे में और convergent thinking के बारे में। ये दोनों क्या होता है, divergent thinking क्या होता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अपसारी चिंतन। Divergent thinking क्या बोलते हैं, अपसारी चिंतन। इसको और क्या बोलते हैं, open ended, open ended, open ended भी बोलते हैं इसको। मतलब क्या बोलते हैं हिंदी में, मुक्त अंत, मुक्त अंत वाले या मुक्त, मुक्त उत्तरीय प्रश्न, मुक्त उत्तरीय प्रश्न भी इसको बोल, बोलते हैं। तो क्या ओपन एंडेड मतलब क्या हुआ, मतलब एक समस्या, एक समस्या और इसका समस्या का समाधान इसका क्या है, अनेक तरीका है इसका। तो बताने के लिए बहुत सारा इसका सॉल्यूशन है। इसका सॉल्यूशन क्या है, बहुत है। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, divergent thinking. मतलब एक समस्या और इसका समाधान अनेक है, मतलब अनेक अनेक तरीका से हम बतला बता सकते हैं। जैसे अगर आप एक दिन के लिए सीएम बन जाएंगे तो क्या करेंगे, कोई बोलेगा कि हम एजुकेशन, एजुकेशन पे ध्यान देंगे, कोई बोलेगा कि हम ये आर्थिक व्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था पे ध्यान देंगे, और कोई बोलेगा कि हम महिलाएं पर हो रहे अत्याचार वगैरह पे ध्यान देंगे, कोई बोलेगा कि हम ये अपने ये अपना वर्ल्ड में छवि अच्छा बनाएंगे, वर्ल्ड में छवि अच्छा बनाएंगे अपने देश के प्रति। अनेक तरीका से इसको बता सकते हैं। उसी को हम लोग divergent thinking कहते हैं। और अपसारी चिंतन क्या है, अपसारी चिंतन मतलब समस्या एक है, इसका समाधान अनेक है। समस्या क्या है, समस्या, समस्या एक है, उसको हम लोग अलग-अलग काल काल्पनिक या काल्पनिक तरीका से हम लोग सोच रहे हैं, उसको समाधान, उसका समाधान अनेक तरीका से हम लोग कर रहे हैं। ये का सृजन सृजनात्मक तरीके से इसको क्या कर रहे हैं, इसका समाधान कर रहे हैं। काल्पनिक और सृजनात्मक तरीका से इसको हम लोग बता रहे हैं, उसी को हम लोग क्या करते हैं, divergent thinking, अपसारी चिंतन। और इसको हम लोग divergent thinking क्या बोलते हैं, out, out of, out of the box, out of the box चिंतन, आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन इसको बोलते हैं। मतलब क्या है, इसका ये इसका समस्या एक है लेकिन समाधान इसका अनेक, अपने अलग-अलग सोच विचार अपने काल्पनिक तरीका से, सृजनात्मक तरीका से बताएंगे, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, divergent thinking, अब अपसारी चिंतन। Divergent thinking को अपसारी चिंतन, मुक्त अंत वाले, ओपन एंडेड होते हैं। ये क्या होते हैं, ओपन एंड, ये काल्पनिक सृजनात्मक अपने सोच अनेक अनेक प्रकार से हम सोच विचार उसको करेंगे, उसी को अपसारी चिंतन बोलते हैं। समस्या एक है, समाधान बहुत सारा है, उसको अपसारी चिंतन। अब हम लोग पढ़ेंगे Convergent Thinking. Convergent Thinking को क्या बोलते हैं? अभिसारी चिंतन। इसको इसका क्या होता है? ये क्लोज एंडेड होता है, मतलब इसको ज़्यादा हम लोग सोच नहीं सकते हैं। जो हम लोग रट, रटे रटाए वाली बात पर हम लोग ध्यान दे देते हैं। तो जो रटे हैं उसको मतलब क्या होता है, ओपन इन क्लोज एंडेड मतलब बंद, बंद अंत वाले, बंद अंत वाले, मतलब इसका सॉल्यूशन क्या होगा, सीमित ही होगा, सीमित उत्तर वाले प्रश्न, सीमित उत्तर वाले प्रश्न, तो इसका सीमित उत्तर होगा इसका। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Convergent Thinking, अभिसारी, अभिसारी चिंतन बोलते हैं। ये क्या होता है, एक क्वेश्चन क्या होगा, one question, one question one solution, मतलब क्या हुआ, एक क्वेश्चन एक ही उत्तर होगा। जैसे भारत की राजधानी क्या होगा, भारत की राजधानी, भारत की राजधानी क्या है, भारत की राजधानी तो एक ही है, क्या है, नई, नई दिल्ली। भारत की राजधानी क्या है, नई दिल्ली। मतलब इसका उत्तर एक ही है, इसलिए हम लोग जहाँ पे वो निश्चित रखा हुआ है उसी को क्या बोलते हैं, Convergent Thinking. मतलब एक, एक क्वेश्चन एक उत्तर, एक क्वेश्चन एक उत्तर को क्या बोलते हैं, Convergent Thinking, अभिसारी चिंतन। इसको क्लोज एंडेड होते हैं। और Convergent Thinking क्या होते हैं, ये ओपन एंडेड होते हैं। अपसारी चिंतन को Divergent Thinking बोलते हैं। ये मतलब एक समस्या और सॉल्यूशन बहुत सारा होता है। Convergent Thinking का एक समस्या एक ही उत्तर होगा, ये समस्या का उत्तर एक ही, एक, एक समस्या एक उत्तर होगा, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Convergent Thinking. इसको अभिसारी चिंतन। जैसे क्या हो गया, इसका एग्जाम्पल हो गया, कोई भी हम लोग M C Q, M C Q multiple choice question जो करते हैं, और ये क्या बोलते हैं ट्रू फॉल्स, मतलब उसमें कोई स्टेटमेंट एक निश्चित दिया होता है, उसी को बताना रहता है ये गलत है या सही है। मतलब एक ही, एक ही समस्या है, उसका एक ही क्वेश्चन है, उसका उत्तर भी सॉल्यूशन भी एक ही होगा। उसी तरह क्या होगा, मैचिंग, मैचिंग करते हैं ना, मैच ऑफ द वे आता है ना, उसको मैच करते हैं, वो, वो भी क्या होता है, Convergent Thinking. और एक होता है, और सब क्या होता है, fill in the blanks, fill in the blanks होते हो गया, अरेंजमेंट करते हैं, मतलब अरेंजमेंट में क्या होता है, कोई भी चीज़ दिया उस, उसको हम लोग अपनी उसको हम लोग वही निश्चित एक केवल दिया रहता है, उसी को हम लोग अरेंज करते हैं। वो ये सब क्या हो गए? Convergent Thinking का एग्जाम्पल, convergent Thinking का एग्जाम्पल। इसी को अभिसारी चिंतन बोलते हैं। अभिसारी Convergent Thinking, di-, divergent thinking, अपसारी चिंतन। डाइवर्ज अपसारी चिंतन क्या होते हैं? मुक्त अंत वाले होते हैं। और ये अभिसारी चिंतन क्या होते हैं? बंद अंत वाले होते हैं। मतलब एक, एक ही एक, एक समस्या एक समाधान, उसी को Convergent Thinking. एक स, ये एक समस्या उसका समाधान अनेक, उसी को अपसारी चिंतन बोलते हैं। इसको ध्यान में रखिएगा।